केंद्रीय युवा एवं खेल मामले मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा, नाराज पहलवान खेल को ना पहुंचाएँ नुकसान, पुलिस और अदालत पर रखें भरोसा। चंडीगढ़ के प्रशासक की अध्यक्षता में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंजाब विश्वविद्यालय में हरियाणा की हिस्सेदारी की बहाली और राज्य के कॉलेजों की विश्वविद्यालय से संबद्धता को लेकर पंजाब के मुख्यमंत्री के साथ की अहम बैठक। और उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने महेंद्रगढ़ के नारनौल का किया दौरा, कहा पायलट का प्रशिक्षण लेने वालों के लिए प्रदेश सरकार लाएगी बॉन्ड पॉलिसी, लोन की भी मिलेगी सुविधा। विश्व दूध दिवस के अवसर पर करनाल स्थित राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में दूध प्रदर्शनी का किया गया आयोजन, दूध में मिलावट का पता लगाने वाली जांच किट की तैयार। नमस्कार, मैं जगजीत कौर, अब समाचार विस्तार से। भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण के खिलाफ विरोध करने वाले देश के कुछ पहलवानों के मुद्दे पर आज मुजफ्फरनगर में खाप पंचायत हो रही है। माना जा रहा है कि किसान इस पंचायत में पहलवानों के आंदोलन की रणनीति तय करेंगे। ऐसा तब हो रहा है जब देश के केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर खिलाड़ियों से लगातार अपील कर रहे हैं कि वे पुलिस और अदालत पर भरोसा रखें, जांच रिपोर्ट आने दें, क्योंकि दोषियों को सजा सरकार भी देना चाहती है। बावजूद इसके पहलवान अपनी मांग पर कायम हैं।
हम इस मुद्दे को बड़े संवेदनशील तरीके से ले रहे हैं। खिलाड़ियों की मांग एक कमेटी बनाने की थी, हमने वो भी बनाई, जांच करवाने की थी वो भी करवाई। पुलिस से एफआईआर करवाना चाहते थे, दिल्ली पुलिस ने एफआईआर भी की। सुप्रीम कोर्ट गए तो वहां पर भी सुप्रीम कोर्ट ने मजिस्ट्रेट के कोर्ट में जाने के लिए कहा। वो वर्ल्ड फेडरेशन जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है उसके पदाधिकारियों को काम नहीं करने देना चाहते थे, हमने वो भी किया कि रेसलिंग फेडरेशन काम नहीं करती है। उन्होंने कहा सब कमेटी बने, हमने कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर भी आईओ ने बना कर दे दी। अब ट्रायल्स भी आईओ की कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर कर रही है, दिल्ली पुलिस जांच भी कर रही है। तो जो जो प्लेयर्स ने कहा वही सब कुछ हुआ है। और मैं कहना चाहता हूं, देश में किसी भी नागरिक की अगर इस तरह की कोई भी कंप्लेंट आती है तो उस पर पुलिस जांच करती है और पुलिस जांच के बाद ही कार्रवाई होती है। इस केस में भी बड़ी तेजी के साथ जांच हो रही है। बहुत सारे लोगों के बयान होने थे, वो हुए भी हैं और पुलिस अपनी रिपोर्ट देगी और जब चार्जशीट फाइल करेगी उसके बाद उचित कार्रवाई भी होगी।
चंडीगढ़ के प्रशासक बनवारी लाल पुरोहित की अध्यक्षता में मुख्यमंत्री मनोहर लाल और पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने आज पंजाब यूनिवर्सिटी के विभिन्न विषयों को लेकर एक अहम बैठक की। चंडीगढ़ प्रशासक ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों तक भी शिक्षा की पहुंच हो, इसके लिए सभी सरकारों को काम करना चाहिए। उन्होंने दोनों मुख्यमंत्रियों को कहा कि पंजाब यूनिवर्सिटी के जो विषय हैं उन पर आपसी सहमति से आगे बढ़ना चाहिए और हरियाणा के कॉलेजों को पंजाब विश्वविद्यालय की संबद्धता से जोड़ना चाहिए। बैठक में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि पंजाब पुनर्गठन अधिनियम 1966 के तहत पंजाब विश्वविद्यालय में हरियाणा राज्य का हिस्सा दिया गया था, लेकिन 1973 को एक अधिसूचना जारी कर इसे खत्म कर दिया गया। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति का उद्देश्य भी यही है कि सभी राज्यों के शिक्षण संस्थान देश की उन्नति में सहयोग करें, इसलिए हरियाणा के कॉलेजों की संबद्धता पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ से की जाए। सीएम ने कहा कि युवाओं के भविष्य के लिए पंजाब के कॉलेज भी यदि हरियाणा के साथ काम करना चाहें तो हम उनका स्वागत करते हैं। बैठक में पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने सकारात्मक रुख दिखाते हुए इन विषयों को अंतिम रूप देने के लिए कुछ समय मांगा। 5 जून को दोबारा इसी पक्षकारों की बैठक होगी। भारत और नेपाल के बीच आज कई अहम आयाम जुड़ गए हैं। दोनों देशों के संबंधों में आज एक नई ऊर्जा देखने को मिली। नेपाल के पीएम पुष्प कमल दहल प्रचंड की आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ द्विपक्षीय वार्ता हुई। इस दौरान दोनों देशों के प्रतिनिधिमंडल भी मौजूद थे। इस बातचीत के बाद दोनों देशों के बाद बीच सात समझौतों पर हस्ताक्षर हुए, जो व्यापार और वाणिज्य, सीमा पार पेट्रोलियम पाइपलाइन, एकीकृत जांच चौकियों का विकास, जल विद्युत परियोजनाओं और भुगतान जैसे विषयों से जुड़े हुए हैं। दोनों प्रधानमंत्रियों ने संयुक्त रूप से भारतीय रेलवे की कार्गो ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। यह सेवा बथना से नेपाल कस्टम यार्ड को जोड़ती है। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला आज महेंद्रगढ़ जिले के नारनौल क्षेत्र में विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने नारनौल में 12 करोड़ से बनने वाली विभिन्न सड़कों का शिलान्यास किया। एक पत्रकार वार्ता में उन्होंने कहा कि 300 करोड़ रुपए की लागत से नारनौल से दादरी तक बनने वाली स्टेट हाईवे के काम को शीघ्र पूरा कर लिया जाएगा। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से फसलों में हुए नुकसान की मुआवजा राशि प्रदेश में सबसे अधिक महेंद्रगढ़ जिले के किसानों को 78 करोड़ रुपए से भी अधिक की राशि दी गई है। वहीं चरखी दादरी जिले के किसानों को भी 48 करोड़ रुपए मुआवजा राशि दी गई है। यह राशि उन किसानों को दी गई है जिन्होंने फसल का बीमा नहीं कराया था और जिन किसानों ने फसल का बीमा करवाया है उन्हें जल्द ही मुआवजा राशि भेज दी जाएगी।
अठहत्तर करोड़ से ज़्यादा महेंद्रगढ़ को मुआवजा मिला है, क्योंकि सबसे ज़्यादा सरसों का लॉस महेंद्रगढ़ में आया था और लगभग 48 करोड़ रुपया हमने दादरी जिले को मुआवजे के तौर पर दिया। कुल एक सौ इक्यासी करोड़ सतासठ हज़ार सात सौ प्लस किसानों के खातों में कल सरकार ने ट्रांसफ़र किया है। ये वो फार्मर्स हैं जिनके पास किसी तरह की इंश्योरेंस नहीं थी और उनकी क्रॉप वेरिफिकेशन पूरी तौर पर होगी थी। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में कवर्ड है और कुछ एरिया अनकवर्ड है, उनकी वेरिफिकेशन भी चल रही है। जैसे ही उसका डाटा कंपाइल हो जाएगा उनको भी हम मुआवजा देंगे।
दुष्यंत चौटाला ने बछौद में बनी हवाई पट्टी पर चल रही पायलट ट्रेनिंग को लेकर कहा कि अब सरकार नई पॉलिसी लाने जा रही है जिसमें बॉन्ड पॉलिसी शामिल होगी। पायलट की ट्रेनिंग लेने वाले ट्रेनरों के को सरकारी तौर पर लोन की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी।
पॉलिसी हम बना रहे हैं, जल्दी स्टेट बॉन्ड पॉलिसी लाएगी जिसके अंदर लोन की व्यवस्था गरीब बच्चे को सरकार के तौर पर मिले, उसके ऊपर जैसे मेडिकल बॉन्ड पॉलिसी है, एविएशन बॉन्ड पॉलिसी भी जल्द आएगी।
विश्व दूध दिवस के अवसर पर आज करनाल स्थित राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में दूध प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। इसके अलावा पशु आहार के पूरक के रूप में खनिज मिश्रण और दूध उत्पादकता बढ़ाने के लिए साइलेज तैयार करने की तकनीक भी प्रदर्शित की गई। इस मौके पर संस्थान के निर्देशक डॉक्टर धीर सिंह ने बताया कि वर्ष 2021-22 में 221 मिलियन टन के वार्षिक दूध उत्पादन के साथ भारत दूध का सबसे बड़ा उत्पादक है। देश में प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता 444 ग्राम प्रतिदिन है। दूध विटामिन और खनिजों, विशेष रूप से कैल्शियम का एक उत्कृष्ट स्रोत है। डॉक्टर धीर ने कहा कि एनडीआरआई ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए त्वरित जांच किट की एक श्रृंखला भी विकसित की है।
कि हमारे देश की और हमारे किसान भाइयों की, हमारे संस्थान की, हमारे जितने भी और डीएडीएफ हैं और हमारे काउंसिल की, इनके सभी को मिल करके और हमारा लक्ष्य अब आगे है जो हम करना चाहते हैं, क्योंकि डेयरी जितना बढ़ रही है तो कुछ चैलेंजेस भी आते हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो इसीलिए इसको तहत रखते हुए कि डेयरी बढ़ता भी रहे हमारा, क्योंकि हमारे न्यूट्रिशन, लाइवलीहुड और हेल्थ के लिए ज़रूरी है, और साथ साथ में इसके बढ़ने से बहुत सारे एनिमल के ऊपर जो कुछ है और हमारा क्लाइमेट चेंज है, तो इसीलिए इस साल की जो थीम रखी गई है यूएनओ द्वारा, एफएओ द्वारा, एफएओ द्वारा, उसका है कि कैसे हम क्लाइमेट चेंज को बचाते हुए हम अपनी डेयरी को भी आगे बढ़ाएं।
वहीं डेयरी टेक्नोलॉजी छात्रों ने बताया कि लंबे समय से डेयरी उद्योग में सोर्बिटोल की उपस्थिति का पता लगाने के लिए प्रशिक्षण की मांग की जा रही है। छात्रों ने बताया कि प्रशिक्षण का उपयोग करना बहुत आसान है और इसके लिए किसी उपकरण की भी आवश्यकता नहीं है।
इससे हमको पता चलेगी ये इसमें सॉर्बिटल एडेड है या नहीं है। सो, जो ग्रीन कलर पे है वो प्योर मिल्क है, जो रेड कलर पे है वो सॉर्बिटल एडेड मिल्क है। सो, इससे हमको इजीली पता चलता है आ, कौन सी प्योर मिल्क है, कौन सी एडल्ट्रेटेड मिल्क है। ये भी है स्ट्रिप डेवलप किया हमने। सो, ये कुछ नहीं है, बस स्ट्रिप मिल्क पे डालना है। बेस्ड ऑन कलर चेंज हमको पता चलेगी कौन सी पॉजिटिव है कौन सी नेगेटिव।
जो इन्होंने ये स्ट्रिप्स वाला मेथड डेवलप किया है बहुत इजी है चेक करना मिल्क को। एंड सबसे ज़्यादा अच्छा ये है कि आपके घर पे अगर प्रोडक्शन मिल्क का ज़्यादा है तो आप इजीली स्ट्रिप्स को लेके डिटेक्ट कर सकते हो। एंड आपको बहुत ज़्यादा बाहर टेस्टिंग के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे बड़े बड़े टेस्ट और बहुत एक्सपेंसिव नहीं है, बहुत फीजिबल भी है और घर पे हर कोई भी कर सकता है। तो मुझे लगता है कि ये बहुत यूज़फुल भी है। एंड।
हिंसा से प्रभावित रहे मणिपुर के लिए आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कुछ योजनाएँ देश के सामने रखी हैं। इम्फाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए एक तरह से उन्होंने शांति योजना का खाका सामने रखा है। इसके तहत उन्होंने कई घोषणाएँ की हैं। पहली तो यह कि अमित शाह ने हिंसा की घटनाओं की जांच के लिए न्यायिक जांच आयोग के गठन की बात कही है। हिंसा प्रभावित लोगों के लिए सरकार पहले ही राहत और पुनर्वास पैकेज की घोषणा कर चुकी है, जिसे आज फिर से दोहराया गया। लेकिन इसके अलावा हिंसा में घायलों और जिनकी संपत्ति का नुकसान हुआ है, उसके लिए भी राहत पैकेज का कल केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से ऐलान किया जाएगा। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री ने हिंसा से जुड़े छह मामले सीबीआई को सौंपने की घोषणा की। गृह मंत्री ने कहा कि मणिपुर में सुरक्षा के लिहाज से काम कर रही एजेंसियों के बीच बेहतर सामंजस्य को लिए सीआरपीएफ के सेवानिवृत्त डीजीपी की अध्यक्षता में एक यूनिफाइड कमान बनाने का भी फैसला किया गया है, जो आज से अपना काम शुरू करेगा।
मणिपुर में अभी ढेर सारी एजेंसियां सुरक्षा की दृष्टि से काम कर रही है। उनके बीच में बेहतर समन्वय के लिए एडवाइजर श्री कुलदीप सिंह जी, जो कि रिटायर्ड डीजी सीआरपीएफ हैं, उनकी अध्यक्षता में इंटर एजेंसी यूनिफाइड कमांड की व्यवस्था आज से ही हम रचना में लाएंगे, जो सभी एजेंसियों के बेटर कोऑर्डिनेशन के लिए, पक्षपात विहीन कोऑर्डिनेशन के लिए इनकी अध्यक्षता में काम होगा।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कल चंडीगढ़ से ई क्षतिपूर्ति पोर्टल के माध्यम से सीधे किसानों के खाते में एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए की मुआवजा राशि को ट्रांसफर किया। इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, कृषि मंत्री जेपी दलाल भी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार ने फसल नुकसान का विशेष सर्वेक्षण करवाया था, जिसके अनुसार 18 जिलों में दो लाख नौ हजार एकड़ में फसल की क्षति दर्ज की गई। आज गेहूं, सरसों और तोरिया फसलों के लिए सतासठ हजार सात सौ अट्ठावन किसानों को एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए की राशि जारी की जा रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि संबंधित अधिकारी मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर किसानों का पंजीकरण करवाना सुनिश्चित करें ताकि उन्हें समय पर मुआवजा दिया जा सके। उन्होंने कहा कि वे दिन गए जब किसान अपना मुआवजा पाने के लिए वर्षों इंतजार करते थे। वर्तमान राज्य सरकार ने ई गवर्नेंस की दिशा में बढ़ते हुए यह सुनिश्चित किया है कि किसानों को समय पर मुआवजा मिले। ई क्षतिपूर्ति पोर्टल फसल नुकसान के समय आवेदन, सत्यापन और मुआवजा प्रदान करने की प्रणाली में पारदर्शिता सुनिश्चित करने की दिशा में ऐतिहासिक कदम है। मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री के ओएसडी जवाहर यादव ने बताया कि यह पहली बार हुआ है जब किसानों को मुआवजा राशि सीधे उनके खाते में मिली है, जबकि पहले उपायुक्तों के माध्यम से यह राशि दी जाती थी।
हजार किसानों के खाते में एक क्लिक से माननीय मुख्यमंत्री जी ने पहुंचा दीजिए। ये अपने आप में क्रांतिकारी कदम है कि जब अनाउंस किया तभी वो पैसा चला गया, जिसमें सरसों, गेहूं और तोरिया, इन तीन फसलों का मुख्यतः ये मुआवजा था। महेंद्रगढ़ जिले को इसमें अधिकतम मिला है, लगभग सड़सठ करोड़ रुपए के आसपास का है। ऐसी दादरी को जहां जहां जिस प्रकार का नुकसान हुआ, जो रिपोर्ट आई उसके आधार पर, और इतनी तेजी से लोगों को, किसानों को अब फसलों का जो नुकसान होता है वो पहुंचाने वाले पहले मुख्यमंत्री है। ये सीधा किसानों के अकाउंट में गया और मुख्यमंत्री को इसके लिए हम मुख्यमंत्री को इसके लिए हम आभार व्यक्त करते हैं। कोई करप्शन नहीं, कोई बीच का बिचौलिया नहीं, एक क्लिक किया और किसानों के अकाउंट में पैसा चला गया।
देश की अर्थव्यवस्था लगातार बेहतर प्रदर्शन कर रही है। बुधवार को जारी सकल घरेलू उत्पाद के आंकड़ों में अर्थव्यवस्था की उम्मीद से कहीं अधिक स्तर की झलक देखी जा सकी है। आंकड़ों के अनुसार जनवरी मार्च 2023 की तिमाही में जीडीपी की विकास दर छह दशमलव एक फीसद रही। यह रफ्तार इससे पिछली तिमाही में चार दशमलव पाँच प्रतिशत थी। पिछले वित्त वर्ष की चौथी तिमाही में सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि की दर चार प्रतिशत रही थी। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस में जीडीपी सात दशमलव दो प्रतिशत की दर से बढ़ी है। जीडीपी के यह आंकड़े विश्लेषकों के पुनर्निर्माण के कहीं बेहतर हैं। मुख्य आर्थिक सलाहकार डॉक्टर वी अनंत नागेश्वर ने कहा कि जीडीपी की रफ्तार उम्मीद से अच्छी है। उन्होंने विनिर्माण क्षेत्र में हुई वृद्धि को रेखांकित करते हुए कहा कि ये निर्यात के क्षेत्र में भी देश की अर्थव्यवस्था ने अच्छा प्रदर्शन किया है।
Constant prices, that is, uh, uh, was at 7.2% compared to expectations of around 7%. Uh, this shows that the economy retained good momentum heading into the current financial year. The manufacturing sector has ended its two quarters of year-on-year contraction in Q2 and Q3 and resumed a pretty brisk positive growth rate in Q4. Exports of goods and services as a percentage of GDP from the top right.
उधर केंद्र सरकार उधर केंद्र सरकार राजकोषीय घाटा तय लक्ष्य तक सीमित करने में कामयाब रही है। रेखा एवं महानियंत्रक ने केंद्र सरकार के 2022-23 राजस्व व्यय का आंकड़ा जारी करते हुए बताया कि इस अवधि में राजकोषीय घाटा 6.4 फीसदी रहा। गौरतलब है कि वित्त मंत्रालय के संशोधित अनुमान में भी राजकोषीय घाटा इतना ही रहने का लक्ष्य रखा गया था। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कल चंडीगढ़ से विश्व तंबाकू निषेध दिवस पर नशा मुक्त भारत रथ यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि नशे को खत्म करने के लिए सामाजिक एवं धार्मिक संस्थाओं का भी बड़ा योगदान होता है और इन्हें आगे बढ़कर कार्य करना चाहिए। इसी कड़ी में युवा जागृति एवं जन कल्याण मिशन ट्रस्ट भिवानी के द्वारा प्रदेश में नशे को खत्म करने और पानी एवं पर्यावरण संरक्षण को लेकर जन संदेश रथ यात्रा निकाली जा रही है। सीएम ने कहा कि जिस क्षेत्र से यह यात्रा गुजरेगी वहां पर सकारात्मक विचार आएंगे और लोग नशे से सचेत होकर दूर रहेंगे। आज नशे को खत्म करने के लिए सभी को इस मुहिम में अपना योगदान देना चाहिए। यदि हमें समाज और राष्ट्र को मजबूत बनाना है तो इस प्रकार की बुराई से युवाओं को बचाना होगा।
स्वामी चरणदास जी महाराज के नेतृत्व में जो आज ये यात्रा निकाली गई है, नशा भगाओ पानी बचाओ, ये जो अभियान इस यात्रा के माध्यम से संदेश दिया जा रहा है, बहुत सराहनीय काम है और आज इसकी बहुत बड़ी आवश्यकता भी है, क्योंकि पर्यावरण के नाते से पानी का बचाना बहुत ज़रूरी है और युवाओं का भविष्य ये कैसे अच्छा हो, कैसे सुंदर बने। आखिर आज का युवा हमारा देश का कर्णधार है, भविष्य की सारी बातें आज के युवाओं पर टिकी हैं, तो युवाओं को नशे से बचाना ये बहुत सराहनीय और पुण्य का काम है। मैं इसके लिए सभी यात्रा के जो भी साथ चलने वाले जितने भी स्वयंसेवक हैं और सब जो मैनेज मैनेज कर रहे हैं, उन सबको बहुत बहुत बधाई।
समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।